बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम, अस्सलाम उलेकुम, उमीद करती हूँ, आप सब खेरियत से होंगे, आज मैं आपके लिए एक बहुती जबरदस्त से कुइक से चिकन पिज़ा की रेस्पी शेयर करने जा रही हूँ, उमीद है आपको अच्छी लगेगी, तो यहां पे मैंने ट्रे के अंदर अच्छी तरह लगा दिया है, इसकी रेस्पी मेरे चैनल पे है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, प्लीज जरूर चक कीजिएगा, अच्छी तरह इसको फोक से हमने पंच कर देना है, और अब मैं शामिल कर रही हूँ, घर की बनी हु इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जरूर चक कीजिएगा, आब बाजार से खरीदी हुई पीजा सॉस भी शामिल कर सकते हैं, इसको अच्छी तरह हमने स्प्रेड कर देना है इसके उपर, ताके सारी डो के उपर अच्छी सी पीजा सॉस लग करना चाहें, आपको पसंद हो, आप वो शामिल कर सकते हैं, मैं यहाँ पे इस वकत चैडर शामिल कर रही हूँ, इसके उपर मैं एक लेर लगाऊंगी, कटी हुई प्याज और शिमला मिर्च की, वो भी अच्छी तरह फिला के आपने शामिल कर देना है, मुझे थोड़ सा पसंद है, तो मैं जड़ा थोड़ से ज़ादा अड़ कर रही हूँ, आपको जिस तरह पसंद हो, आप उसके साब से शामिल कीजिएगा, बारीक बारीक कट किया है, मैंने दोनों सबजीों को, अब मैं शामिल कर रही हूँ चिकन, चिकन मैंने बॉइल कर लिया था, एक शामिल कर रहे हैं हम इसके अंदर, ताकि जब फिजा हमारा बेक हो, तो बहुत ही मज़े का लुक हो उसका, ओलिव शामिल कर रही हूँ, ब्लैक, आप ग्रीन भी शामिल कर सकते हैं, और सबसे लास्ट में मैं औरिगानो पाउडर शामिल कर रही हूँ इसके उपर, अगर आ 30 मिनट लगे हैं, 35 मिनट और बहतरीन सा हमारा पिजा बेक हो गया है, उमीद है, कि आपको ये रेस्पी अच्छी लगेगी, वीडियो को ज़्यादा ज्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर है, कि क्न ओंष, और सकत堂 चिसे नहीं कि ने सम्क्राइब तकॉेन साथESCO किस्टार के ये बėर भीज़रा जरूर कुराइब